Hello everyone, this is Shamshad here. Today we are going to start another important topic which is called as data converter. Okay, ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है कि इस टॉपिक को मोस्ट ऑफ द सब्जेक्ट में यूज़ किया जाता है। जैसे आपने डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का पेपर पढ़ा हो, अगर अगर आप फिफ्थ सेमेस्टर में हैं और आपने पहले से फोर्थ सेमेस्टर में डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का पेपर पढ़ रखा होगा तो उसमें भी ये टॉपिक है। आप माइक्रो प्रोसेसर अगर फिफ्थ सेमेस्टर में पढ़ने जा रहे हैं तो वहाँ भी ये टॉपिक पढ़ना है, और थर्ड सेमेस्टर में अगर आपने इलेक्ट्रॉनिक्स ड्राइंग एंड ड्राफ्टिंग का पेपर पढ़ा है तो वहाँ भी ये टॉपिक है। तो ये टॉपिक क्या है कि ऐसा टॉपिक है जो commonly most of the subject में दिखाई देगा आपको। ओके, तो ये डेटा कन्वर्टर्स होता क्या है आज हम लोग देखेंगे। ये डेटा कन्वर्टर होता क्या है, कैसे काम करता है, ये कितनी तरह का होता है, ओके, और इसका इंपॉर्टेंस हमारे रियल लाइफ में क्या है, क्यों हम इसको पढ़ रहे हैं। कोई भी टॉपिक जब हम लोग पढ़ते हैं, डिस्कस करते हैं, तो सबसे पहले उसका इंपॉर्टेंस जानते हैं। What's the importance of this topic in our real life, हमारी रियल लाइफ में इसका क्या इंपॉर्टेंस है। तो हम लोग इसी तरह से समझेंगे कि डेटा कन्वर्टर्स हमारे रियल लाइफ में क्यों इंपॉर्टेंट है और हम इसे क्यों पढ़ रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो डेटा कन्वर्टर होता क्या है पहले, तो डेटा कन्वर्टर क्या होता है, सिंपली आप किसी भी सिग्नल को, ये एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है जो किसी भी सिग्नल को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करता है। यानी डेटा को अगर हमको ट्रांसमिट करना होता है एनालॉग से डिजिटल में, डिजिटल से एनालॉग में, तो ये कन्वर्टर यूज होता है। ओके, तो डेटा क्या होता है, डेटा का मतलब हो गया जो भी हम लोग बोलते हैं, जो भी हम लोग बात करते हैं। जैसे कि दुनिया में जितना भी चीज़ है, जितना भी फिजिकल क्वांटिटी है, जैसे आपका वॉइस हो गया, जैसे आप जो सुन रहे हैं या बोल रहे हैं या फिर आप देख रहे हैं, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी जिसको आप मेजर कर रहे हैं, जैसे टेम्परेचर हो गया, जैसे विंड का स्पीड हो गया, और भी जो भी चीज़, जो भी फिजिकल क्वांटिटी जो सेंसर के थ्रू मेजर हो रहा है। सेंसर मीन्स व्हाट, मैंने डिस्कस किया था पहले ही। सेंसर क्या होता है, सिंपली माइक्रो कंट्रोलर होता है जो कि क्या करता है, मेनली किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को सेंस करता है। और वो फिजिकल क्वांटिटी क्या हो गया, जैसे एयर हो गया, टेम्परेचर हो गया, मॉइस्चर हो गया, आपका लाइट हो गया, ओके, ये सारा क्या है फिजिकल क्वांटिटी। ये सारा फिजिकल क्वांटिटी जो होगा वो एनालॉग नेचर का होगा। एनालॉग नेचर और डिजिटल नेचर में क्या फ़र्क है आपके, आपको मैं इसको डिटेल से बताऊंगा, लेकिन पहले थोड़ा बेसिक बात कर लें। जैसे कोई भी आपने वॉइस, आपका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आप जो बोल रहे हैं वो किस फॉर्म में चलता है, एनालॉग सिग्नल के फॉर्म में, इस फॉर्म में। तो जब आप बोलते हैं और किसी माइक के थ्रू अगर आप रिकॉर्ड कर रहे हैं या फिर आप इसको कम्युनिकेट करें किसी स्पीकर के थ्रू, क्या कर रहे हैं, इसको आप सुन रहे हैं, तो इस बीच में ये क्या प्रोसेसिंग होता है कि जो हम लोग बोलते हैं वो तो एनालॉग नेचर का होता है, लेकिन जो हम लोगों को बीच में प्रोसेसिंग होता है, प्रोसेसिंग किसके थ्रू होता है, कंप्यूटर के थ्रू होता है। तो बीच में ये कन्वर्जन होता है एनालॉग से डिजिटल में, क्योंकि कंप्यूटर क्या होता है, कंप्यूटर आपका कभी भी एनालॉग सिग्नल को प्रोसेस नहीं करता है, क्योंकि कंप्यूटर को हम लोगों ने डिजाइन किया है एज अ डिजिटल सिस्टम, यानी वो डिजिटल डेटा को इनपुट में लेगा और प्रोड्यूस करेगा डिजिटल आउटपुट को। तो डिजिटल आउटपुट को जब प्रोड्यूस कर रहा है तो कोई ना कोई इंटरफेसिंग बीच में है, यानी इस, इस एनालॉग सिग्नल और इस कंप्यूटर के बीच में कोई ना कोई एक इंटरफेस सर्किट लगा हुआ है जो कन्वर्ट कर रहा है इस एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में, ताकि ये एनालॉग सिग्नल पहले यहाँ आके इस इंटरफेसिंग के अंदर जाएगा और यहाँ से फिर ये डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट होने के बाद कंप्यूटर में जाएगा। कंप्यूटर में फिर ये क्या होगा, डिजिटल सिग्नल का प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद कंप्यूटर क्या करेगा, डिजिटल आउटपुट प्रोड्यूस करेगा। वो डिजिटल आउटपुट फिर से क्या होगा, किसी ना किसी इंटरफेसिंग के पास जाएगा, जो इंटरफेसिंग क्या करेगा, इस डिजिटल आउटपुट को एनालॉग में कन्वर्ट करेगा। ये एनालॉग आउटपुट कहाँ आएगा, स्पीकर में आएगा, जिसको हम लोग सुन पाएंगे। तो ये प्रोसेस जो होता है, अगर हम बात करें सिंपल इस प्रोसेस को यहाँ देख सकते हैं आप कि क्यों इसकी ज़रूरत है, why it's needed, यानी कि क्यों हम लोग डेटा converter पढ़ रहे हैं। तो डेटा converter को हम लोग इस तरह समझ सकते हैं कि डेटा converter में क्या है कि हम लोग जो भी चीज़, जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल लेते हैं कि हम लोग क्या है, कुछ बोल रहे हैं, ओके, किसी वॉइस को हम लोग क्या कर रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं। जैसे मैं आपसे बोल रहा हूँ, ओके, और एक स्पीकर से आप सुन रहे हैं, उसके थ्रू स्पीकर के मीडियम से आप उस आवाज़ को सुन रहे हैं सपोज। तो ये क्या हो रहा है, इस बीच में क्या क्या प्रोसेस हो रहा है। तो सबसे पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, उसको बोल रहे हैं। तो बोलने के लिए क्या यूज़ कर रहे हैं, माइक को यूज़ कर रहे हैं, ओके। माइक में हम लोग जो सिग्नल दे रहे हैं, यानी जो वॉइस सिग्नल इसमें जा रहा है, वो किस किस टाइप का है, वो एनालॉग टाइप का है। इसका टाइप क्या है, एनालॉग टाइप का सिग्नल इसमें हम लोग वॉइस को फीड कर रहे हैं। ये माइक जो है, इसके पास ये क्या है, ये सिंपली क्या करेगा, पहले इस एनालॉग सिग्नल को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करेगा, क्योंकि हमारा क्या है, ये नॉन इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो वॉइस है, हमारा जो वॉइस है वो क्या है, नॉन इलेक्ट्रिकल सिग्नल है। तो पहले वॉइस को क्या किया जाएगा, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट किया जाएगा। यानी ये भी एनालॉग है, ये भी एनालॉग, लेकिन कन्वर्ट क्या है, ये नॉन इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी है आपका वॉइस, और उसको कन्वर्ट किया जाएगा इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी में। जब ये इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी में कन्वर्ट हो जाएगा, इसको कहते हैं, ये कन्वर्जन होता है ट्रांसड्यूसर के थ्रू। ये किसके थ्रू होता है, ट्रांसड्यूसर के through. Non electrical physical quantity को किसमें कन्वर्ट किया जाता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर दिया जाता है। जब ये आपका इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट हो गया, तो ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल किस नेचर का है, ये भी एनालॉग नेचर का है, यानी इस फॉर्म में आपका जो वॉइस जो एनालॉग सिग्नल आया वो अब इलेक्ट्रिकल एनालॉग में कन्वर्ट हो गया, वो किस फॉर्म में हो गया, इस फॉर्म में। अब हम इसको किसको भेज रहे हैं, हम भेजना चाहते हैं कंप्यूटर में, क्योंकि हमारा रिकॉर्डिंग जो हो रहा है with the help of computer हो रहा है, और हम उसको रिकॉर्ड कर रहे हैं। रिकॉर्ड करने के बाद हम उसको स्पीकर से कनेक्ट किए हुए हैं, स्पीकर से फिर आप लोगों को, मतलब जिसको हमको ऑडियंस को जिसको सुनाना है वहां तक पहुंचा रहे हैं। तो इस बीच में जो प्रोसेसिंग हुआ, पहले क्या होगा, ट्रांसड्यूसर कन्वर्ट करेगा नॉन इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी को इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी में। उसके बाद क्या होगा, आपका इंटरफेसिंग होगा, एक इंटरफेसिंग सर्किट होगा किसके बीच में, इस माइक और इस कंप्यूटर के बीच में, क्योंकि माइक तो आपका इलेक्ट्रिकल सिग्नल में वॉइस को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करके यहाँ कंप्यूटर में भेजने के लिए रेडी है, लेकिन कंप्यूटर इसको डायरेक्ट एक्सेप्ट नहीं करेगा। क्यों एक्सेप्ट नहीं करेगा, क्योंकि ये जो वॉइस है आपका इलेक्ट्रिकल सिग्नल है, लेकिन ये क्या है, डिजिटल नहीं है, डिजिटल सिग्नल नहीं है। और कंप्यूटर किसके लिए कौन सिग्नल को प्रोसेस करता है, क्योंकि ये डिजिटल सिस्टम है, इसलिए डिजिटल इनपुट को प्रोसेस करता है डिजिटल आउटपुट में। तो हम लोगों को क्या होगा, एक सर्किट चाहिए होगा जो इस एनालॉग सिग्नल को, इस एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल को कन्वर्ट कर दे डिजिटल सिग्नल में। तो उस सर्किट को कहते हैं एनालॉग टू डिजिटल converter. पहला मैंने यहाँ पे एक सर्किट लगाया, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट लगाया। उस सर्किट ने क्या काम किया कि जो एनालॉग सिग्नल मेरे पास आ रहा था, जो एनालॉग सिग्नल इस माइक से निकल के इसके पास इनपुट में आ रहा था, उस एनालॉग सिग्नल को इसने किसमें कन्वर्ट कर दिया, डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट कर दिया। ओके, अब ये एनालॉग सिग्नल इस फॉर्म में था, इसको डिजिटल में कन्वर्ट कर दिएगा, मतलब किस फॉर्म में कन्वर्ट कर देगा, one zero one zero zero one इस तरह से, यानी इस पल्स के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया गया, डिजिटल पल्स के फॉर्म में। ओके, ये वन होता है, ये जीरो होता है, पता है ये सब, वन जीरो इस फॉर्म में। तो ये क्या किया, एडीसी क्या किया, इसका नाम ही एडीसी, एडीसी का मतलब हो गया एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर। तो ये क्या करेगा, आपका जो माइक से जो आउटपुट निकल रहा है, जो कि एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल है, उसको कन्वर्ट कर देगा किसमें, डिजिटल सिग्नल में। अब ये डिजिटल सिग्नल कहाँ जाएगा, कंप्यूटर में जाएगा। और कंप्यूटर में क्या होगा, इसके डिजिटल इनपुट जब यहाँ पे दिया गया, ये इसको प्रोसेस करेगा, जो भी प्रोसेस इसमें करना है हम लोगों को उसको एम्पलीफाई करेगा, उसमें से जो नॉइज होगा उसको रिमूव करेगा। ओके, और प्रोसेस करने के बाद क्या करेगा, फिर से ये क्या करेगा, डिजिटल आउटपुट देगा। डिजिटल इनपुट भी लिया और डिजिटल आउटपुट भी दिया। ये डिजिटल आउटपुट हम डायरेक्ट सुन नहीं सकते हैं, हमको चाहिए सुनने के लिए क्या, स्पीकर को क्या चाहिए, स्पीकर को चाहिए एनालॉग आउटपुट चाहिए, क्योंकि अगर हम इसके एनालॉग इनपुट में अगर इनपुट इनपुट सिग्नल जो है ये क्या है, एनालॉग इनपुट को फीड करता है। अगर हम इसके एनालॉग इनपुट की जगह हम यहाँ डिजिटल इनपुट देने लगेंगे तो ये फीड करके ये आउटपुट नहीं देगा, आउटपुट नहीं देगा। तो इसके लिए इसको क्या चाहिए, कैसा इनपुट चाहिए, एनालॉग चाहिए। तो हमको फिर से ये डिजिटल इनपुट को क्या करना पड़ेगा, एनालॉग इनपुट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। इसके लिए हम लोग एक और इलेक्ट्रॉनिक सर्किट आगे इसके आउटपुट में लगा देते हैं, जिसको कहते हैं डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर। ये क्या करता है, इस मतलब इस सिस्टम के जो भी डिजिटल आउटपुट निकलेगा उसको क्या करेगा, एनालॉग में वापस कन्वर्ट करेगा। और ये एनालॉग सिग्नल जब एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल आपको स्पीकर में जाएगा तो ये क्या करेगा स्पीकर, ये ट्रांसड्यूसर की तरह काम करता है। मतलब ये क्या है, जो आपका एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल इसको इनपुट में मिला है उसको क्या करेगा, हम लोगों के वॉइस में, यानी वापस क्या करेगा, वॉइस में कन्वर्ट कर देगा, जो हम लोगों को सुनाई देगा, हम लोग सुन पाएंगे। अगर ये कन्वर्शन ना होता, यहाँ पे ट्रांसड्यूसर का कन्वर्शन ना होता, तो ये क्या होता, सिंपली आपका जो आपका डिजिटल आउटपुट ये क्या हो रहा है, एनालॉग जो सिग्नल आ रहा है वो इलेक्ट्रिकल पल्स के फॉर्म में, इस फॉर्म में है। हम लोग इलेक्ट्रिकल पल्स को नहीं सुन सकते, हमारा कान क्या सुनेगा, वॉइस को सुनेगा। तो यहाँ पे ये स्पीकर में कन्वर्सन हो रहा है with the help of transducer, ये एनालॉग सिग्नल कन्वर्ट हो रहा था वॉइस में। तो हमने क्या किया कि मेन कन्वर्जन कहाँ हो रहा है, मेन कन्वर्जन दो जगह हो रहा है। एक हो रहा है आप जो वॉइस बोल रहे हैं, जो आप इनपुट फीड कर रहे हैं माइक में, वो है आपका वॉइस सिग्नल, उसको कन्वर्ट किया जा रहा है इलेक्ट्रिकल एनालॉग सिग्नल। पहला कन्वर्जन ये हो गया। इस, ये किसके थ्रू होता है, ये होता है with the help of transducer. उसके बाद क्या है, दूसरा कन्वर्जन जो सबसे इंपॉर्टेंट जो हम लोगों को इस पूरे सब्जेक्ट में, मतलब इस टॉपिक में पढ़ना है, कन्वर्टर टॉपिक में, वो है कन्वर्टर। तो कन्वर्टर कहाँ है, इसके बाद कन्वर्टर यूज होता है, जो जिसका काम क्या है, इस एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल को कन्वर्ट करना, किसमें, एनालॉग से डिजिटल सिग्नल में। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे किस तरह का कन्वर्टर लगाते हैं, एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर लगाते हैं, जो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। फिर उसके बाद क्या है, यहाँ पे प्रोसेस होने के बाद जो हम लोग को डिजिटल आउटपुट मिला है उसको कन्वर्ट करने के लिए हम लोग को क्या चाहिए, डिजिटल को एनालॉग में फिर से कन्वर्ट करना होगा, ताकि हम क्या कर सकते हैं, इसको सुन पाएं। तो ये क्या करेगा, सिंपली डिजिटल को एनालॉग में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे एक और इलेक्ट्रॉनिक सर्किटरी लगा हुआ है जिसका नाम है डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर। ये कन्वर्ट कर देगा डिजिटल डिजिटल इनपुट को एनालॉग आउटपुट में।
ओके, इस तरह से ये कन्वर्सन पॉसिबल होगा और हम लोग उस वॉइस को सुन पाएंगे, यानी जो भी हम लोग बोल रहे हैं उसका एम्पलीफिकेशन होगा with the help of computer. और ये प्रोसेसिंग किस तरह से होगा, पूरा प्रोसेसिंग कि पहले क्या कन्वर्ट होगा फिर उसके बाद क्या कन्वर्ट होगा, स्टेप बाय स्टेप। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल किसका है, तो सबसे इंपॉर्टेंट रोल है with the help of converter, यानी converter का जो रोल है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, जो क्या काम कर रहा है, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट कर रहा है, डिजिटल सिग्नल को फिर से एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट कर रहा है। तो ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रॉनिक सर्किटरी है जो आपको बहुत कॉमनली देखने को मिलेगा। तो ये इसका इंपॉर्टेंस हो गया कि हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं, why we are using it, why we are reading converter, why we are reading data converter. तो ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट रीजन हो गया क्यों हम लोगों को डेटा converter पढ़ना चाहिए। और इसको पढ़ने के बाद हम लोग कैसे समझ सकते हैं कि ये कौन सा डेटा converter लगा हुआ है, एनालॉग से डिजिटल लगा हुआ है कि डिजिटल से एनालॉग लगा हुआ है, और उसका करस्पॉन्डिंग काम क्या है। ओके, तो चलिए डेटा converter से बाद में यहाँ पे डेफिनेशन फॉर्मली लिख दिया गया कि डेटा converter क्या होता है। डेटा converter एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है जो क्या करता है, कन्वर्ट करता है डेटा को वन फॉर्म से अनदर फॉर्म में, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करता है। यानी कैसा फॉर्म होगा, या तो ये एनालॉग से डिजिटल में कन्वर्ट करेगा, ओके, या फिर ये डिजिटल से एनालॉग में कन्वर्ट करेगा। तो जो एनालॉग से डिजिटल में कन्वर्ट करेगा उसको कहेंगे analogue to digital converter, ADC उसका नाम होगा। और जो, जो डिजिटल से एनालॉग में कन्वर्ट करेगा उसका नाम होगा डीएसी, यानी डिजिटल टू एनालॉग converter होगा। तो ये देखिए ये एनालॉग सिग्नल है आपका, ठीक है, इसको ये क्या किया, पल्स के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया वन जीरो जीरो वन के फॉर्म में, तो ये डिजिटल आउटपुट हो गया। यहाँ सिमिलरली पल्स के फॉर्म में क्या आ रहा है, डिजिटल इनपुट आ रहा है one zero one zero one इस तरह से, और इसको क्या कर रहा है, कन्वर्ट कर रहा है एनालॉग में। तो ये क्या कर रहा है, डिजिटल से एनालॉग कर रहा है, और ये क्या कर रहा है, एनालॉग से डिजिटल कर रहा है। तो ये दो तरह का converter हम लोगों को पढ़ना है और इसको डिटेल से देखना है कि ये कितने तरह का होता है और हर एक टाइप में क्या-क्या फंक्शन होता है। हम लोग अगर एक converter से काम चला लेते हैं तो फिर हम लोग को दो चार converter पढ़ने की क्या ज़रूरत है, ठीक है। तो हमेशा आपके दिमाग में ये सवाल आना चाहिए कि आप कोई भी चीज़ पढ़ रहे हैं तो क्यों पढ़ रहे हैं, उसका क्या इंपॉर्टेंस है आपके रियल लाइफ में और वो क्या करेगा। ओके, यानी कि अगर हम उसको मतलब पढ़ रहे हैं तो उसका कोई ना कोई इंपॉर्टेंस तो होगा ना हमारे रियल लाइफ में, बिना उसके इंपॉर्टेंस के हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे भी मैंने वही चीज़ दिखाया है, जो यहाँ कन्वर्जन जो मैंने अभी बोला, ये माइक है आपका वॉइस के लिए जो आप बोल रहे हैं, ओके, ये आपका सॉन्ग है, मान लीजिए कोई आप रिकॉर्डिंग कर रहे हैं या फिर आप कुछ देख रहे हैं जो आप मतलब व्यू कर रहे हैं, ठीक है। तो ये कोई भी सिग्नल जो होगा एनालॉग नेचर का सिग्नल होगा, वो कहाँ जाएगा, एडीसी में जाएगा। एडीसी क्या करेगा, इसको डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करेगा। फिर ये डिजिटल सिग्नल कहाँ जाएगा, कंप्यूटर में जाएगा। कंप्यूटर या माइक्रो कंट्रोलर के थ्रू प्रोसेस होगा और प्रोसेस होने के बाद फिर से क्या होगा, ये डीएसी में जाएगा, जहाँ पे ये कन्वर्जन होगा एनालॉग में बैक। और उसके बाद ये कहाँ जाएगा, आउटपुट में, चाहे आपका स्पीकर हो चाहे कोई भी आउटपुट लगाए हुए हैं जो आपको एनालॉग में आपको क्या करेगा, प्रोसेस कर देगा। अगेन डिजिटल को एनालॉग में फिर से कन्वर्ट करके आपको वो चीज़ सुनाई देगा या फिर दिखाई देगा, या फिर आप फील कर रहे हैं जैसे कि आप विंड है, जैसे आप मॉइस्चर है, ठीक है। ये सारा क्या होता है नेचर में, कैसा होता है नेचर में, आपको एनालॉग नेचर का होता है, ठीक है, अगर पूछेंगे आपका टेम्परेचर, टेम्परेचर का नेचर कैसा होता है, एनालॉग नेचर होता है। मॉइस्चर, मॉइस्चर का नेचर कैसा होता है, हमारी ह्यूमिडिटी जिसको कहते हैं, उसका नेचर कैसा होता है, तो वो एनालॉग नेचर का होता है। तो ये सारा चीज़ जो कन्वर्जन हो रहा है एनालॉग से डिजिटल, वो किस सर्किट के थ्रू हो रहा है, एनालॉग से डिजिटल या डिजिटल डिजिटल से एनालॉग जो हम लोग कन्वर्ट कर रहे हैं वो converter के थ्रू हो रहा है, जिसको हम लोग डिजिटल converter कर रहे हैं। और ये कितनी तरह का हो रहा है, दो तरह का, एक को कह रहे हैं एडीसी और दूसरे को कह रहे हैं डीएसी। ओके, चलिए देखिए, यही अभी हम लोग इसको डिस्कस किए हैं कि क्यों इसका ज़रूरत है, why it's, why it's needed. Okay, तो क्यों इसका ज़रूरत है, तो हमारे रियल लाइफ में ये चीज़ हम लोगों को देखने को मिलता है। तो इसका कन्वर्जन मतलब ये सिग्नल को कन्वर्जन करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम सिग्नल कन्वर्ट नहीं करेंगे तो सिग्नल हमारा एम्पलीफाई नहीं होगा, उसमें क्या होगा, डिस्टॉर्शन होगा, नॉइज़ होगा। तो हम लोगों को सिग्नल चाहिए क्या, क्लियर सिग्नल चाहिए। अगर मैं बोल रहा हूँ, आपको सुनाई दे रहा है, आप रिकॉर्डिंग सुन रहे हैं अभी, लेकिन ये अगर डिस्टॉर्शन होने लगे, बीच में क्या आ जाए आपको बहुत ज़्यादा नॉइज़ आने लगे, नॉइज़ नॉइज़ आने लगे, बीच में क्या हो जाए आपको पंखा चल रहा है उसका आवाज़ आने लगे और सारा आवाज़ आने लगे, अगर रिकॉर्ड होने लगे तो आपको सुनाई देगा ठीक से, नहीं सुनाई देगा। तो हम लोगों को क्या चाहिए, क्लियर सिग्नल चाहिए। और अगर हम यहाँ से बोल रहे हैं, अगर धीरे धीरे बोल रहे हैं, हम एक ह्यूमन क्या है, बहुत तेज़ नहीं चिल्ला सकता है, धीरे धीरे ही बोलेगा, तो उसको क्या है, एक एम्पलीफायर चाहिए जो सिग्नल को एम्पलीफाई कर सके। तो ये सारा प्रोसेसिंग कहाँ होता है, डिजिटल सिस्टम यानी कंप्यूटर के थ्रू होता है। और ये प्रोसेसिंग करने के बाद जब कंप्यूटर आउटपुट देता है वो किसमें होता है, डिजिटल आउटपुट होता है। तो हम लोगों को तो सुनाई देता है, बोलते भी हैं एनालॉग और सुनते भी हैं एनालॉग, तो बीच में कन्वर्जन चाहिए ना, जो एनालॉग से डिजिटल में करे और फिर डिजिटल से एनालॉग में करे, इसीलिए हम लोग ये converter को स्टडी कर रहे हैं। ओके, तो देखिए डेटा converter की बात करें तो डेटा converter के बारे में डिफिनेशन, फॉर्मल डेफिनेशन तो मैंने बता दिया कि वैसा इलेक्ट्रिक, वैसा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो सिंपली क्या करे, डेटा को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर दे, चाहे डिजिटल से एनालॉग में कर दे या एनालॉग से डिजिटल में कर दे। तो ऐसे फॉर्म को क्या कहेंगे हम लोग, ऐसे सर्किट को क्या कहेंगे, डेटा converter कहेंगे। तो यही यहाँ पे एक बार इसके बारे में थोड़ा सा मेंशन किया गया कि डेटा converter का ये फॉर्मल डेफिनेशन लिखा हुआ कि all the real world quantity, जितना भी रियल वर्ल्ड में जो भी क्वांटिटीज है, जैसे टेम्परेचर मैंने बताया आपको, जैसे मैंने कहा ह्यूमिडिटी बताया, जैसे आपको वॉइस कहा, जैसे आपका इलेक्ट्रिकल सिग्नल कोई भी होगा, सब एनालॉग नेचर का होता है। All are in analogue in nature. We can represent this quantity electrically as analog signal. Analog signal is timing varying signal that has any number of values for a given time slot. देखिए ये सिंपली क्या कहा जा रहा है इसमें, यहाँ मैंने डेफिनेशन को लिख दिया है, लेकिन ये क्या बता रहा है कि एनालॉग सिग्नल क्या होता है, सिंपली कि एनालॉग सिग्नल वैसा सिग्नल होता है जो कंटिन्यूअस होता है और ये टाइम के साथ वेरी करता है, कंटिन्यूअसली टाइम के साथ वेरी करता है, इसका मैग्नीट्यूड वेरी करता है। देखिए ये सिग्नल अगर मान लीजिए इसका पीक वैल्यू मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक फोर है, सपोज ये एक वोल्टेज सिग्नल है और इसका पीक वैल्यू कितना है, फोर वोल्ट है। तो हम पूछेंगे यहाँ पे इसका वैल्यू क्या होगा, ये टाइम इंस्टेंट क्या है, हर टाइम इंस्टेंट पे इसके बीच में कितना टाइम इंस्टेंट होगा, यहाँ से लेके मान लीजिए टाइम लगा इसको, यहाँ से लेके यहाँ से यहाँ आने में लगा इसको तीन सेकंड और यहाँ तक आने में इसको लगा छः सेकंड। ओके, तो बीच में कितना टाइम लगेगा, तो हम अगर पूछें कि बताइए zero point zero point zero zero one second पे इसका वैल्यू क्या होगा, तो ये वैल्यू पॉसिबल है क्योंकि zero point zero one one यहाँ पे होगा मान लीजिए आसपास, तो इसका कुछ वैल्यू है यहाँ पे। वैसे ही पूछेंगे वन सेकंड पे क्या हुआ था, इसका वन सेकंड मान लीजिए ये वन सेकंड है तो यहाँ पे ये वैल्यू है। कहेंगे टू सेकंड पे क्या हुआ था, टू सेकंड पे यहाँ पे ये वैल्यू है। थ्री सेकंड पे क्या हुआ, थ्री सेकंड पे इतना वैल्यू है। तो ये हर जगह पे ये क्या कर रहा है, कंटिन्यूअसली अपने एम्पलीट्यूड को चेंज कर रहा है, चेंज कर रहा है ना। एनालॉग सिग्नल क्या है, टाइम स्लॉट में, यानी गिवन टाइम स्लॉट में जीरो से सिक्स जो सेकंड है टाइम स्लॉट इसका, उसमें क्या कर रहा है, इसका एम्पलीट्यूड कंटिन्यूअसली वेरी कर रहा है। तो हम पूछेंगे इसके बीच में कितना वैल्यू होगा, एनालॉग वैल्यू कितना होगा, तो काउंट कर सकते हैं कितना होगा, इनफाइनाइट होगा। इनफाइनाइट होगा, कहेगा सर इनफाइनाइट कैसे होगा, ये तो आप काउंट किया वन पे इतना, टू पे इतना, हम वन टू नहीं बोल रहे हैं, मैं कह रहा हूँ आपको एनालॉग टाइम ड्यूरेशन है, यानी कहने का मतलब आप कोई भी टाइम ड्यूरेशन जीरो से लेकर सिक्स सेकंड के बीच में कोई भी टाइम ड्यूरेशन पे इसका एम्पलीट्यूड कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा कि जीरो पॉइंट टू सेकंड पे बताओ कि इसका एम्पलीट्यूड कितना है, वैसे ही जीरो पॉइंट वन सेकंड पे बताओ, इससे छोटा बोल रहे हैं हम जीरो पॉइंट जीरो टू, आ गया क्या, एक सेकेंड, ये क्या हो रहा है, वेट देख लेता हूँ, ओके ये क्लोज हो गया। हाँ तो हम लोग बात कर रहे थे, ये थोड़ा सा म्यूट हो गया था बीच में, ओके तो कंटिन्यू it. तो हम लोग बात कर रहे थे कि अगर हम लोगों को किसी भी टाइम इंस्टेंट पे अगर वैल्यू चाहिए होगा इस एनालॉग सिग्नल का तो वो मिल सकता है, चाहे वो टाइम इंस्टेंट कितना भी छोटा क्यों ना हो। अगर हमको वैल्यू चाहिए कैलकुलेट करने के लिए कहा जाए कि zero point zero two second पे इसका वैल्यू क्या होगा तो वो भी वैल्यू मिलेगा। और अगर पूछा जाए कि zero point zero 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 two second पे क्या होगा तो वो भी वैल्यू पता होगा यहाँ पे। यानी कितना भी छोटा टाइम स्लॉट हो, कितना भी बड़ा हो, जीरो से सिक्स के बीच में जितना भी आप वैल्यू चाहेंगे वो वैल्यू आपको क्या हो जाएगा, इस एनालॉग सिग्नल का मिल जाएगा। तो हम क्या कह सकते हैं, ये एनालॉग सिग्नल जो कंटिन्यूअस नेचर का है इसमें कितना वैल्यू लाई करेगा इस टाइम स्लॉट के अंदर, तो इनफाइनाइट वैल्यू, यानी कितना हो सकता है, इनफाइनाइट। तो क्या हम लोग जो कंप्यूटर को सिग्नल देते हैं, यानी डिजिटल सिस्टम में जो वैल्यू हम लोग फीड करते हैं इनपुट में, तो क्या ये इनफाइनाइट वैल्यू को प्रोसेस कर सकता है? कोई भी चीज़ इनफाइनाइट वैल्यू को प्रोसेस कर सकता है? नहीं कर सकता है, क्योंकि हम लोग जो भी प्रोसेसिंग करते हैं किसी फाइनाइट वैल्यू के लिए प्रोसेसिंग करते हैं। ओके, तो हम लोग क्या करते हैं, इस एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं। डिजिटल सिग्नल में इस तरह से कन्वर्ट करते हैं कि हम क्या करते हैं, इस टाइम स्लॉट को क्या करते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं। किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, with the help of integer value, यानी इंटीजर वैल्यू के फॉर्म में इसको कन्वर्ट करते हैं। जैसे हम नोट कर लिया कि t equal to one second पे इस एनालॉग सिग्नल का वैल्यू क्या हुआ, t equal to two second पे इस एनालॉग सिग्नल का वैल्यू क्या हुआ, t equal to three second पे क्या है, फोर पे क्या है, फाइव पे क्या है, सिक्स पे क्या है, सिक्स पे सिक्स तक जाना है। तो यही ना, छह इंटीजर वैल्यू कौन कौन होगा, इंटीजर वैल्यू होता है वन टू इन्फिनाइट, मालूम है जीरो टू इन्फिनाइट तक जाता है, और ये क्या है, हर इंस्टेंट पे वन टू थ्री फोर इस फॉर्म में। तो वन पे कितना वैल्यू हो गया, मान लीजिए वन पे इसका वैल्यू हो गया, सपोज मान लेते हैं कि one point five volt, one point five volt. Two पे कितना हो गया, तो टू पे मान लीजिए इसका वैल्यू कितना हो गया आपका फिर से हो गया 1.8 वोल्ट सपोज। थ्री पे कितना हो गया, तो थ्री पे तो जीरो होगा, थ्री पे क्या है, थ्री पे तो यहाँ आ जा रहा है, थ्री पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। फोर पे कितना हो जाएगा, उसी तरह से फोर पे नोट कर लेंगे कितना है, फाइव पे कितना है, फिर सिक्स पे फिर से जीरो हो जाएगा। तो अगर हम ये वैल्यू ले लें और इसको हम कन्वर्ट कर दें, किस फॉर्म में कन्वर्ट कर दें, एक डिजिटल फॉर्म में। डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करने का मतलब क्या है कि वन पे इसका वैल्यू कितना था, ठीक है, टू पे इसका वैल्यू कितना था, फिर थ्री पे कितना था, फिर फोर पे कितना था इसका वैल्यू, फाइव पे कितना था इसका वैल्यू, और सिक्स पे कितना था, यही नहीं हो जाएगा। तो ये हम बोल दिया यहाँ पे वन पॉइंट फाइव है, ठीक है, यहाँ पे कितना आपका, यहाँ पे हो गया वन पॉइंट एट हो गया, यहाँ पे कितना हो गया जीरो, यहाँ पे कितना हो गया आपका फिर से ये जीरो हो गया, यहाँ पे कितना हो गया माइनस वन पॉइंट फाइव नीचे जा रहा है, minus one point five, minus one point eight, so on, इस तरह से ये वैल्यू आ रहा है। ये एनालॉग सिग्नल को हमने क्या किया, सिक्स टाइम इंस्टेंट पे क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। तो ये इस तरह का वैल्यू कन्वर्जन जो हो गया, एनालॉग सिग्नल को मैंने कन्वर्ट कर दिया डिजिटल सिग्नल में। क्यों? क्योंकि ये डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट नहीं हुआ, बल्कि ये डिस्क्रीट इंस्टेंट सिग्नल पे कन्वर्ट हो गया। अभी इसका हम डिजिटल में इसको कन्वर्ट करेंगे कैसे, ये 1.5 वैल्यू जो है इसको हम कोई डिजिटल वैल्यू में एनकोड करेंगे। एनकोड करने का मतलब अभी हम लोग धीरे धीरे सब चीज़ देखेंगे, ये एनकोडिंग कैसे होता है, ये डिस्क्रीट, ये डिस्क्रीट फॉर्म में कैसे कन्वर्ट होता है, ये सब कुछ हम लोग देखेंगे जब हम लोग पढ़ेंगे। इसके बाद ए एडीसी के बारे में जब हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे तो ये सारा चीज़ देखेंगे कि पहले कंटिन्यूअस सिग्नल को हम लोग सैंपल सिग्नल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, फिर सैंपल सिग्नल को हम लोग एनकोड करके डिजिटल सिग्नल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ये सारा प्रोसेस हम लोगों को एडीसी स्टार्ट करने पे डिटेल में पता चल जाएगा। अभी सिंपली समझना है कि डेटा कन्वर्टर क्या होता है। तो डेटा कन्वर्टर सिंपली किसी भी डेटा फॉर्म को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करता है, यानी एनालॉग से डिजिटल में कन्वर्ट करता है, डिजिटल से एनालॉग में कन्वर्ट करता है। और साथ में क्या हो सकता है, इसमें हम लोग इसका देखेंगे टाइप्स ऑफ कन्वर्टर के बारे में, ये कितनी तरह का होता है। तो ये दो तरह का होता है, एक को कहते हैं एडीसी और दूसरे को कहते हैं डीएसी। और ये वर्क कैसे करता है एडीसी डीएसी, तो हम लोग जब डिटेल में इसके जाएंगे तो पहले हम लोग पढ़ेंगे डीएसी के बारे में, उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे एडीसी के बारे में। जब हम लोग एडीसी डिस्कस करेंगे तो जो अभी मैं बता रहा था वो सारा पॉइंट वहाँ पे आएगा और सारी चीज़ को हम लोगों को डिटेल में डिस्कस करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो टाइप्स ऑफ कन्वर्टर में क्या होगा, ये दो तरह का होता है मेनली, कौन कौन होता है, एक होता है डीएसी और एक होता है एडीसी। ठीक है, डीएसी का काम क्या हो जाएगा, जो कन्वर्ट करेगा किसको, डिजिटल को एनालॉग में, यानी डिजिटल से एनालॉग में अगर कन्वर्ट करेगा तो वो कहलाएगा डीएसी, और जो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करेगा वो कहलाएगा एडीसी। ओके, तो चलिए हम लोग सबसे पहला स्टार्ट करते हैं DAC, digital to analogue converter. तो डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर क्या करेगा सिंपली, तो डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर मालूम है कि ये क्या करेगा, डिजिटल सिग्नल हम इस फॉर्म में अप्लाई करेंगे zero one zero zero one one zero या जीरो जीरो वन, कुछ भी कोई ना कोई डिजिटल डेटा इसके इनपुट में अप्लाई करेंगे, ये प्रोसेस करेगा, प्रोसेस करने के बाद उसको किस में कन्वर्ट करेगा, एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा। तो ऐसा सर्किट कहलाएगा डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर कहलाएगा। ओके, देखिए अब हम लोग इसका डिफिनेशन वाइज देखें तो यही चीज़ जो अभी हम लोग पढ़ के आए बारी बारी से यहाँ पे देखेंगे। उसके बाद टाइप्स के बारे में हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, यानी कि डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर कितनी तरह का होता है उसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। पहले हम लोग देख लें डीएसी का फॉर्मल डेफिनेशन। तो आपसे कोई पूछेगा डीएसी क्या होता है तो सिंपली बता सकते हैं कि ऐसा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो किसी भी डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट कर दे वो कहलाता है digital to analogue converter. Okay, तो डिजिटल सिग्नल उसको कैसा इनपुट सिग्नल मिलेगा, इनपुट सिग्नल या तो उसको जीरो या वन इसी फॉर्म में मिलेगा, यानी बाइनरी फॉर्म में मिलेगा, जीरो वन जीरो वन इस तरह से इनपुट सिग्नल मिलेगा। यानी कोई भी डिजिटल इनपुट जो उसको आएगा वो बाइनरी फॉर्म में होगा और वो किस में कन्वर्ट कर देगा, इसको कंटिन्यूअस एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा। तो ये कन्वर्टर कहलाएगा digital to analogue converter. Okay, देखिए टाइप्स अगर बात करें कि डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर कितनी तरह का होता है, तो डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर दो तरह का होता है। तो दो तरह का कौन कौन होता है, एक को कहते हैं वेटेड रजिस्टर डीएसी और दूसरे को कहते हैं are to are. Okay, तो ये दोनों को हम लोगों को डिटेल में पढ़ना है कि वेटेड रजिस्टर डीएसी क्या होता है और are to R DAC क्या होता है। तो हम लोग इसको नेक्स्ट लेक्चर में डिटेल से डिस्कस करेंगे कि ये क्या है, वन बाय वन को लेकर चलेंगे और इसको डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे कि ये दोनों क्या होता है। तो आज के लेक्चर का कंक्लूजन यही है, सिंपल कंक्लूजन कि हम लोगों ने आज पढ़ा कि डेटा कन्वर्टर क्या होता है। तो डेटा कन्वर्टर एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है जो कन्वर्ट करता है किसी भी डेटा को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में। कौन सा फॉर्म हो सकता है, या तो एनालॉग से वो डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करेगा या डिजिटल फॉर्म से एनालॉग फॉर्म में डेटा को कन्वर्ट करेगा। और ये मतलब इस कन्वर्जन के हिसाब से इसका नाम दिया गया है, जैसा ये कन्वर्जन करता है उसके अकॉर्डिंग इसका नाम दिया गया। अगर एनालॉग से डिजिटल कन्वर्ट कर रहा है तो इसका नाम होगा ADC, analogue to digital converter, और अगर डिजिटल से एनालॉग में कन्वर्ट कर रहा है तो उसका नाम होगा DAC, digital to analogue converter. अब हम लोग आगे देखें कि डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर कितनी तरह का होता है, तो ये दो तरह का होता है, एक को कहते हैं वेटेड रजिस्टर डीएसी और एक को कहते हैं are to R DAC. हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे ये दोनों क्या होता है और ये कैसे कन्वर्ट करता है डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। Okay, thank you so much for watching this, we will meet in the next lecture.